Hello everyone, welcome to my YouTube channel ENGINEERING PHYSICS By Dr Deepak. आज हम डिस्कस करेंगे Nd:YAG laser के बारे में। Nd:YAG laser का कंसेप्ट जोसेफ ई जोसिक ने बेल टेलीफोन लेबोरेटरी यूएसए में 1964 में दिया। Nd:YAG stands for neodymium doped yttrium aluminium garnet. Yttrium aluminium garnet जो है वो होस्ट मटेरियल है, उसका फार्मूला है Y three aluminium five O twelve. ये सॉलिड स्टेट लेजर है और इसमें फोर एनर्जी लेवल लेजर है। एक्टिव आयंस नियोडाइमियम जो है इसकी डोपिंग की जाती है होस्ट मटेरियल में। डोपिंग कंसंट्रेशन कितनी की जाती है? Zero point seven two five percent by weight. Doping के द्वारा येट्रियम के आयन जो हैं वो बहुत कम क्वांटिटी में रिप्लेस किए जाते हैं by the neodymium ions. Nd:YAG laser की फीचर जो हैं इसमें आउटपुट हम पल्स में भी ले सकते हैं और कंटिन्यूस मोड में भी। ये डिपेंड करेगा पंपिंग के ऊपर। अगर हम flash lamp of light pumping करते हैं या ऑप्टिकल पंपिंग यूज करते हैं तो आउटपुट आएगी हमारे पास पल्स में। वो क्यों? क्योंकि फ्लैश लैंप इटसेल्फ इंडिकेट कि फॉर फ्यू मिलीसेकंड के लिए फ्लैश लैंप ऑन होगी देन ऑफ। जब ऑन होगी तो लेजर एक्शन स्टार्ट होगा, जब ऑफ होगी तो लेजर एक्शन स्टॉप कर जाएगा। तो इस पंपिंग के द्वारा आउटपुट जो आएगी वो पल्स में आएगी। जब हम आर्क लैंप का यूज करेंगे तो आउटपुट जो हमारे पास आएगी वो कंटिन्यूस मोड में आएगी, क्योंकि आर्क लैंप जो है वो कंटिन्यूस ग्लो करेगा और डायोड लेजर का भी हम पंपिंग के लिए यूज कर सकते हैं। अब हम कंस्ट्रक्शन के बारे में डिस्कस करेंगे। लेजर के मेन थ्री कंपोनेंट हैं, pumping, active medium and resonator. Pumping हम यूज कर रहे हैं फ्लैश लैंप ऑफ लाइट, जिसमें सोर्स रहेगा हमारे पास क्रिप्टॉन का। एक्टिव मीडियम है Nd:YAG laser, ये सॉलिड मीडियम है। और रेजोनेटर में one side of mirror is fully silvered, another is the partially silvered. Partially silvered क्यों रहेगा? इसके थ्रू लेजर ट्रांजिशंस होगी। जो फुली सिल्वर्ड मिरर है उसमें इलेक्ट्रॉन जो है वो बाउंस बैक करेंगे तब तक जब तक इलेक्ट्रॉन जो है वो कॉमन प्रिंसिपल एक्सिस से पास आउट नहीं होंगे, तब तक ये to and fro motion between the cavity होता रहेगा। जब स्टिमुलेट हो जाएंगे तो लेजर ट्रांजिशन आउटपुट में हमें दिखेगी। Important thing is here, why we are using the elliptical cavity. Elliptical cavity में दो फोकस पॉइंट होते हैं। एक पॉइंट पे हमारे पास एक्टिव मीडियम होगा Nd:YAG laser का, दूसरे पॉइंट पे हमारे पास फ्लैश ट्यूब ऑफ लाइट होगी। सो, जब source flash tube and target जो Nd:YAG active medium है, जब वो आमने सामने होंगे तो लाइट डायरेक्टली फॉल करेगी, और दूसरे तरीके से by reflecting the walls of the cavity. तो फंक्शन इलेक्ट्रिकल कैविटी का है कि मैक्सिमम यूज करना है फ्लैश लैंप ऑफ लाइट को और पंपिंग का मैक्सिमम यूज करना है। तो जब हम फ्लैश ट्यूब और क्रिप्टॉन फ्लैश ट्यूब जब हम यूज करेंगे as a pumping source, so it releases thousands of joule of energy, but very small amount of energy is absorbed by the Nd:YAG rod. So rest of the is utilized to heat the setup. So इसके लिए हमें कूलिंग अरेंजमेंट की जरूरत पड़ेगी और cooling arrangement according to the medium use करते हैं। तो यहाँ पे हम कूल एयर यूज करेंगे जो सर्कुलेट होगी यहाँ पर, और दूसरे एंड से जब एग्जिट होगी तो वो हॉट एयर एग्जिट होगी। This is all about construction of Nd:YAGLaser. अब हम डिस्कस करेंगे working of Nd:YAGLaser के बारे में। ये सॉलिड स्टेट लेजर है, इसके फोर एनर्जी लेवल्स हैं। नियोडियम जो है वो एक्टिव सेंटर है, ये ऑब्जर्व करेगा 730 नैनोमीटर और 800 नैनोमीटर की वेवलेंथ को जो अमिट होगी क्रिप्टॉन फ्लैश ट्यूब के द्वारा। जब पंपिंग ऑन होगी तो इलेक्ट्रॉन जो है और नियोडियम आयंस जो है उन दोनों का कोलिजन होगा और नियोडाइमियम आयंस अब्जॉर्ब करेंगे एनर्जी और वो एक्साइटेड स्टेट पे E2 and E3 पे चले जाएंगे। एक्साइटेड स्टेट का टाइम पीरियड 10⁻⁸ सेकंड है, बहुत स्मॉल है। यहां से नॉन रेडिएटिव ट्रांजिशंस होंगी E3 से E4 और E2 से E4, इनको हम रेडिएशन लेस ट्रांजिशन भी कहते हैं। अब E4 state जो है वो मेटास्टेबल स्टेट है, इसका टाइम पीरियड 10⁻³ सेकंड है। अब यहाँ पे पॉपुलेशन इन्वर्जन होगी। एग्जामिनर पूछता है क्वेश्चन कि is the laser action is possible without the population inversion? The answer is no. Population inversion mean N2, the number of electron in the excited state more than the ground state. अब एक्सटर्नल फोटोन ऑफ लाइट यहाँ इंटरेक्ट करेगी इलेक्ट्रॉन के साथ और वो स्टिमुलेट करेगी, और जो ट्रांजिशन E4 to E1 के बीच में होगी वो लेजर ट्रांजिशन होगी जिसकी वेवलेंथ है 1064 नैनोमीटर। ये इंफ्रारेड रीजन में लाई करती है। And E1 to E0 again spontaneous emission और और second we can say that radiationless transition. अब इसकी थोड़ी सी थ्योरी को देखते हैं हम। मेटास्टेबल स्टेट का लॉन्गर लाइफ टाइम है ten power minus three second. जब ये पॉपुलेट हो जाएगी ये स्टेज, तो उस प्रोसेस को हम कहेंगे पॉपुलेशन इन्वर्जन। उस स्टेट का नाम है ई फोर। अब एक्सटर्नल फोटोन ट्रिगर करेगा इलेक्ट्रॉन को, सो ई फोर से इलेक्ट्रॉन जो है वो स्टिमुलेट होके ई वन में जाएंगे through the process of stimulated emission. And जो स्टिमुलेटेड एमिशन होगा वो ई फोर और ई वन एनर्जी लेवल्स के बीच में होगा, जिसमें लाइट एम्पलीफिकेशन होगी और लेजर एक्शन प्रोड्यूस होगा। अब इलेक्ट्रॉन जो है ई वन से चले जाएंगे ई not state पे through the process of spontaneous emission. अब एप्लीकेशंस के बारे में डिस्कस करेंगे Nd:YAG laser की। मिलिट्री में यूज किया जाता है इसका डेजिग्नेटर एंड रेंज फाइंडर के लिए। डेजिग्नेटर का मतलब है टारगेट को अटैकिंग के लिए डेजिग्नेट करना। रेंज फाइंडर का मतलब है कि कितनी डिस्टेंस पे टारगेट है उसकी डिस्टेंस को डिटरमिन करना। मेडिसिन में यूज किया जाता है to correct the posterior capsular opacification. ये कंडीशन जो है वो आफ्टर the cataract surgery के बाद इसमें Nd:YAG laser का यूज किया जाता है। और NdYAG laser also use to remove skin cancer. और मैन्युफैक्चरिंग में यूज्ड फॉर इचिंग और making a variety of metals and plastics. And NdYAG laser का यूज कटिंग और वेल्डिंग ऑफ स्टील के लिए किया जाता है। इसकी एडवांटेजेस लो पावर कंजप्शन है, हाई गेन है, गुड थर्मल और मैकेनिकल प्रॉपर्टीज है। इसकी efficiency compare to the ruby laser high है। डिसएडवांटेज जो है, normally it is not used for a moderate thickness material. Reason being slow production is possible for thicker material using this laser type. Hence it offer a lower efficiency. It has a low absorption of radiations for lighter materials very close to visible spectrum. Detailed summary of Nd:YAG laser. It's a four-level laser and the medium is solid. Active medium is YAG that play a role of host, and active center is the neodymium. Dimensions of rod, rod की length 10 centimeter और 12 millimeter diameter. Active medium yttrium aluminium garnet, इसका formula by three aluminium five O twelve. Active center neodymium N D three positive जो एक रेयर अर्थ मेटल है। पंपिंग यूज करते हैं हम फ्लैश और आर्क लैंप की और डायोड लेजर।
पंपिंग का use according to the application part, अगर हमें आउटपुट पल्स चाहिए होगी तो क्रिप्टॉन फ्लैश लैंप यूज करेंगे, अगर हमें आउटपुट कंटिन्यूस चाहिए होगी तो आर्क लैंप का यूज करेंगे। ऑप्टिकल रेजोनेटर का मतलब है it's a combination of two parallel plane mirrors having a common principal axis. So एक मिरर जो है वो फुली सिल्वर्ड है और दूसरा मिरर जो है वो पार्शली सिल्वर्ड है। Nature of output Nd:YAG laser का पल्स है और इसकी जो एमिटेड वेवलेंथ है वो 1064 नैनोमीटर है। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe जरूर करना। Thank you.